बच्चों, अब तक हम लोगों ने लीनियर पॉलिनॉमियल को ग्राफ पे रिप्रेजेंट करना सीख लिया है और उसके जीरोज कैसे फाइंड किए जाते हैं ग्राफ से, ये भी हम लोगों ने सीख लिया है। अब हम लोग quadratic polynomial को कैसे ग्राफ पे रिप्रेजेंट करते हैं और इसके जीरोज ग्राफ से कैसे फाइंड करते हैं, इसके बारे में हम लोग सीखेंगे। तो एक quadratic polynomial हमने इसकी जनरल फॉर्म को लिख लिया है a x square plus b x plus c, और उसमें एक एग्जाम्पल हमने माना है कि अगर मान लीजिए कोई quadratic polynomial है x square minus three x minus four, तो इसको ग्राफ पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। हमने बताया था कि ग्राफ रिप्रेजेंट करने के लिए सबसे पहले एक टेबल ड्रा कर लेते हैं। टेबल x और y में रहेगा। सबसे पहले यहाँ पर x लिख लेते हैं और यहाँ पर y लिख लेते हैं। इस टेबल को हम लोग फुलफिल कर लेते हैं। लीनियर पॉलिनॉमियल हमने बताया था कि जब भी कोई पॉलिनॉमियल इस फॉर्म में मिलेगा तो उसमें टेबल बनाने के लिए पहले x की वैल्यू जीरो कर देते हैं और फिर y की वैल्यू जीरो कर देते हैं। दो वैल्यू यहाँ से आसानी से हमको मिल जाती है। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, इस ग्राफ, ये जो दिया गया पॉलिनॉमियल है, इसमें यहाँ पर x की वैल्यू क्या कर दे रहे हैं, जीरो लिख दे रहे हैं। तो x की वैल्यू जैसे ही जीरो रखेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा और यहाँ पर भी जीरो आ जाएगा। Y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस की फोर, तो यहाँ पर माइनस फोर आ जाएगा। सेकेंड स्टेप में क्या करते हैं कि जो y की वैल्यू है इसमें जीरो रख देते हैं। तो हमने यहाँ पर जीरो रख दिया। अब y की वैल्यू जीरो यहाँ पर रखेंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हम लोग इसका सोल्यूशन देखते हैं। Y की वैल्यू जीरो रखने पे y की वैल्यू हमने जीरो रख दिया और यहाँ पर x square minus three x minus four, यहाँ पर इस फोर को इधर लेकर आते हैं या फिर इसी को हम लोग फैक्टराइज कर लेते हैं। यहाँ पर आ जाएगा x square minus three x minus का फोर इक्वल टू जीरो। इसको हमने क्या किया, इस जीरो को इधर लिख दिया और इसको इधर लिख दिया, बस रीअरेंज किया हमने। अब क्या करते हैं, इसको फैक्टराइज कर देते हैं। यहाँ पर माइनस का फोर है तो यहाँ पर जो थ्री है सब्ट्रैक्ट करने पे आना चाहिए, तो फोर और वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर वन या फोर आ जाएगा। तो यहाँ से हम लोग लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स और प्लस का वन माइनस का फोर इक्वल टू जीरो। ये फैक्टराइजेशन, आगे हम लोग देखेंगे फैक्टराइज कैसे किया जाएगा। यहाँ से हम लोग इन दोनों में x कॉमन ले लेंगे तो ये x बाहर आ जाएगा, यहाँ से बचेगा x और माइनस का यहाँ बचेगा फोर। यहाँ पर दोनों में कॉमन कुछ भी नहीं है तो वन कॉमन ले लेंगे, ये आ जाएगा x minus four equal to zero. अब यहाँ पर भी x माइनस फोर है और यहाँ पर भी x माइनस फोर है। इन दोनों वैल्यू को दोनों में कॉमन है तो इसलिए इसको हम कॉमन ले ले रहे हैं और यहाँ से x बचेगा और यहाँ से प्लस का वन बचेगा और इक्वल टू जीरो।
अब इसमें हम लोग देख सकते हैं कि ये दोनों प्रोडक्ट के फॉर्म में है और इक्वल टू ज़ीरो है। तो एक बार इसको ज़ीरो के बराबर कर देंगे, एक बार इसको ज़ीरो के बराबर कर देंगे। तो यहाँ से आ जाएगा x minus four equal to zero और x plus one equal to zero. कभी भी अगर दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन प्रोडक्ट के रूप में रहेंगे तो कोई एक वैल्यू ज़ीरो के बराबर होती है, या तो ये ज़ीरो हो जाए या फिर ये ज़ीरो हो जाए। तो हमने क्या किया, एक बार इसको ज़ीरो लिख दिया आर इसको एक बार ज़ीरो रख दिया। अगर हम इसको ज़ीरो मान रहे हैं तो x इक्वल टू यहाँ से फोर आ जाएगा, अगर इसको ज़ीरो मान रहे हैं तो x इक्वल टू माइनस का वन हो जाएगा। तो हमने देखा कि जब हमने y की वैल्यू यहाँ पर ज़ीरो रखी तो हमारे पास x की दो वैल्यूज आई हैं, एक फोर है और दूसरा माइनस का वन है। इन दोनों वैल्यू को यहाँ पर पुट करते हैं। तो इस तरीके से हमने जब ज़ीरो रखा y की वैल्यू तो एक बार हमारा फोर आएगा और फिर से जब ज़ीरो रखा मतलब इसी वैल्यू में दो वैल्यू आई है तो इसलिए हम यहाँ पर दो बार ज़ीरो लिख रहे हैं और ये माइनस का वन आ जाएगा। चलिए इसमें x की वैल्यू हमने ज़ीरो रख दिया, माइनस वन रख दिया और ये फोर हमको x की वैल्यू फाइंड हो गई। अब y की वैल्यू हम यहाँ पर वन टू रख के भी सॉल्व कर सकते हैं। quadratic polynomial बनेगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा, उसको फैक्टराइज करके इस तरीके से वैल्यू निकाल सकते हैं हम लोग। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, x की बार बार वैल्यू रख के y की वैल्यू फाइंड कर रहे हैं। X की वैल्यू में हमने यहाँ पर वन रख दिया। X की वैल्यू जो ये इक्वेशन polynomial दिया गया है, इसमें हमने x की वैल्यू, इसमें जैसे ही यहाँ पर x की वैल्यू वन रखेंगे तो ये वन आ जाएगा और यहाँ पर माइनस का थ्री और ये माइनस का फोर, तो वन और ये फोर कितना आ जाएगा, प्लस में सिक्स, सॉरी माइनस का सिक्स आ जाएगा। इसको सॉल्व कर लीजिए यहाँ पर रख के, यहाँ पर मैं वैल्यू लिख के सॉल्व कर रहा हूँ। एक्स स्क्वायर की जगह पर हमको कितना रखना है, यहाँ पर हम हमको वन रखना है, तो यहाँ पर हम क्या कर दे रहे हैं, वन का स्क्वायर कर ले रहे हैं, माइनस का थ्री इंटू वन माइनस का फोर, इसको यहाँ से करेंगे तो ये वन आ जाएगा, माइनस का थ्री और माइनस का फोर, माइनस और ये माइनस जुड़ के सेवन आ जाएगा और सेवन सेवन सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये माइनस का सिक्स आ जाएगा। उसी वैल्यू को यहाँ पर हमने लिखा है। तो कैलकुलेट ऐसे ही रख के करना है, आप लोग कैलकुलेट कर लीजिएगा। इसी में हम लोग यहाँ पर टू रख दे रहे हैं, तो यहाँ पर हमने टू भी रख दिया इसको, तो इसको रख के यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो टू टू जा फोर और यहाँ से थ्री टू जा सिक्स, माइनस का सिक्स और ये माइनस का फोर, माइनस का टेन आ जाएगा। माइनस के टेन में प्लस का फोर करेंगे तो ये भी माइनस का सिक्स आ जाएगा। एक वैल्यू और भी हम इसका चेक कर ले रहे हैं, ये वैल्यू आप रख के इस तरीके से सॉल्व करके निकाल सकते हैं रफ में।
तो इसमें हम लोग और भी वैल्यू रख के चेक कर ले रहे हैं। यहाँ पर x की वैल्यू जब थ्री रखेंगे तो ये माइनस का फोर आ जाएगा। ये वैल्यू ऊपर रख के आप इसके इसमें पॉलिनोमियल में यहाँ पर थ्री रखिएगा तो ये यहाँ से जब सॉल्व करेंगे तो y की वैल्यू जो आएगी उसको लिख लेंगे। इसी तरीके से अगर इसमें x की वैल्यू में हम लोग फोर रख रहे हैं तो ये आ जाएगा। अगर हम इसी वैल्यू में फाइव रखते हैं, यानी हम यहाँ पर उसी ग्राफ को आगे बढ़ा रहे हैं, x की वैल्यू में अगर फाइव रखेंगे तो ये सिक्स आ जाएगा और अगर इसी में माइनस का टू रखेंगे तो ये सिक्स आ जाएगा। और भी ढेर सारी वैल्यू यहाँ पर निकाल सकते हैं। यहाँ पर कुछ नहीं करना है, x की अलग अलग वैल्यू रखेंगे तो y की अलग अलग वैल्यू यहाँ से फाइंड होगी, जो कि यहाँ से आप लोग इसमें पुट करके निकालेंगे। चलिए इसको, इसके ग्राफ को कैसे बनाते हैं उसको हम लोग सबसे पहले देखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक एक्सिस बना रहे हैं, एक्स और वाई एक्सिस। तो एक्स और वाई एक्सिस को हम लोग यहाँ पर कंप्लीटली बना रहे हैं। अच्छा, एक्सिस बनाते समय एक चीज ध्यान रखना है कि यहाँ पर मैक्सिमम वैल्यू हम लोग देखते हैं कितना है। जैसे y की मैक्सिमम पॉजिटिव वैल्यू सिक्स है और मिनिमम वैल्यू कितनी है, माइनस के सिक्स। इसका मतलब ये हुआ कि जब ये नंबर लाइन पे हम लोग ग्राफ में दिखाएंगे तो यहाँ पर माइनस सिक्स से ज्यादा नंबर लाइन यहाँ पर दिखाना पड़ेगा इस निगेटिव एक्सिस पे, और इस पॉजिटिव एक्सिस पे भी सिक्स से ज्यादा नंबर दिखाना पड़ेगा। अगर हम लोग एक्स एक्सिस में बात करते हैं तो एक्स एक्सिस में हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जो वैल्यू है फोर है और थ्री है और यहाँ पर फाइव है। पॉजिटिव में ही है वैल्यू, निगेटिव में भी कुछ वैल्यू है। तो यहाँ पर पॉजिटिव, इधर निगेटिव एक्सिस और इधर पॉजिटिव एक्सिस में सिक्स तक वैल्यू दिखानी पड़ेगी। इधर जो एक्सिस होता है इसको एक्स एक्सिस पॉजिटिव में बोला जाता है। यहाँ पर जो वैल्यू इधर लिखी जाएगी, यहाँ से इधर, ये वैल्यू सब पॉजिटिव में रहेंगी। और इधर अगर हम लोग बात करते हैं तो निगेटिव में रहती है वैल्यू और इसको एक्स डैश एक्सिस बोला जाएगा। अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं इसमें तो ये वाई एक्सिस में रहेगा और ये पॉजिटिव वैल्यू इधर लिखा जाता है, यानी यहाँ पर इससे ऊपर। और इधर अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर निगेटिव वैल्यू हम लोग लिखेंगे और इसको वाई डैश बोलते हैं। ये तो बात हो गई एक्सिस बनाने की। अब यहाँ पर बात की जाएगी, ये जो ओरिजिन पॉइंट है यहाँ जीरो से स्टार्टिंग होती है। इधर जो वैल्यू लिखेंगे, गिनती लिखेंगे वो पॉजिटिव रहेगा, इधर जो लिखेंगे वह निगेटिव रहेगा। तो इस ग्राफ को हम लोग रिप्रेजेंट करने के लिए सबसे पहले इसको नंबर लाइन मेंटेन कर लेते हैं। तो हमने ये ग्राफ पे नंबर लाइन, यहाँ पर नंबर्स मेंटेन कर लिए नंबर लाइन पे। अब हम लोग इसमें जो अलग-अलग टेबल बनाए हुए हैं, इस टेबल से अलग-अलग वैल्यू पुट करते हैं। यहाँ पर हमने जीरो और माइनस फोर रखा है। यहाँ पर हम लोग बता दें कि इसको हम लोग इस फॉर्म में लिखा जाएगा। जैसे मान लीजिए यहाँ पर जीरो और माइनस का फोर लिखा है तो इसको कोऑर्डिनेट के फॉर्म में लिखेंगे जीरो और ये माइनस का फोर, यानी जो पहले लिखा जाएगा वो एक्स की वैल्यू रहेगी, जो बाद में लिखा जाएगा वो वाई की वैल्यू रहेगी। अब इस पर्टिकुलर पॉइंट को इस ग्राफ पे कैसे रिप्रेजेंट करना है उसको हम लोग देखते हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है, इसका मतलब है कि जब x की वैल्यू जीरो है तो x की वैल्यू जीरो यहीं पर रहेगा, किसी की वैल्यू जीरो हमेशा वो ओरिजिन पॉइंट पे होती है, मूल बिंदु पे होता है। तो यहाँ पर जब वैल्यू ये जीरो रहेगी तो उसी समय y की वैल्यू कितनी है, माइनस का फोर है। तो माइनस का फोर y में कहाँ पर है, ये है, यानी यहाँ पर नीचे एक्सिस पे माइनस का फोर है। तो ये जो पॉइंट है पार्टिकुलर, यहाँ पर जो पॉइंट है ये जीरो कामा माइनस का फोर हो गया।
चलिए, आगे अगर हम लोग बात करते हैं दूसरे पॉइंट की तो यहाँ पर बोला जा रहा है, यहाँ पर जो टेबल हम लोगों को फाइंड हो रहा है टेबल में, यहाँ पर फोर लिखा और ये ज़ीरो लिखा है। तो इसका मतलब x की वैल्यू फोर है और y की वैल्यू ज़ीरो है। यहाँ पर हम लोग ग्राफ में बात करते हैं, यहाँ पर ये y की वैल्यू यहाँ पर ज़ीरो है तो उसी समय x की जो वैल्यू है वो कितनी है, फोर है। तो x की वैल्यू फोर है यहाँ पर, तो यानी यहाँ पर जो ये पार्टिकुलर पॉइंट हमको फाइंड हो रहा है ये है फोर कामा ज़ीरो। तो फोर कामा ज़ीरो ये पॉइंट हो गया। यहाँ पर एक्स एक्सिस पे ये डिस्टेंस कितनी है, फोर है, और y की जो कोऑर्डिनेट है वो ज़ीरो है। तो दो पॉइंट हम लोगों ने रिप्रेजेंट कर लिया। तीसरे में अगर हम लोग बात करते हैं तो एक्स y की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है, और x की वैल्यू माइनस की वन है। यहाँ पर ओरिजिन पॉइंट पे हम लोग आते हैं, यहाँ पर x की वैल्यू ज़ीरो रखते हैं और y की वैल्यू वन रखते हैं, यानी यहाँ पर ये पॉइंट हमारा जो है ये वाला पार्टिकुलर पॉइंट, इसका हम कोऑर्डिनेट यहाँ पर लिख रहे हैं। तो ये यहाँ पर लिखा गया कितना है, x की वैल्यू माइनस का वन है और y की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है। तो इसको हमने यहाँ पर लिख लिया। और भी पॉइंट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ x की वैल्यू वन है और y की वैल्यू माइनस का सिक्स है। तो x की वैल्यू वन, तो x में ये पॉजिटिव वैल्यू वन है और उसी समय y की जो वैल्यू है माइनस का सिक्स है। तो y में x में ये y में यहाँ पर, यानी इधर से यहाँ पर, और इधर ये वन है तो ये यहाँ पर आ गया। तो यही जो पॉइंट यहाँ पर फाइंड हो रहा है, यानी जो पॉइंट बन रहा है ये वन कामा माइनस का सिक्स होगा। तो ये तीन पॉइंट्स हो गए अलग अलग। चलिए चौथे पॉइंट्स में अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर ये वैल्यू टू है और ये वैल्यू माइनस की सिक्स है। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं ये वैल्यू टू है, x की वैल्यू टू है और उसी समय जो वैल्यू है इसकी ये माइनस का सिक्स फिर से है, तो इसी टू के जस्ट सीध में ये टू ऊपर से आएगा और माइनस सिक्स, यानी यहीं पर कहीं पर इसकी वैल्यू भी पड़ेगी। थोड़ा सा कोऑर्डिनेट हमको नीचे लिखना था, तो ये हम लोग यहाँ पर, यानी ये जो पॉइंट हमने लोकेट किया है इसका जो कोऑर्डिनेट पॉइंट है वो टू कामा माइनस का सिक्स है, और इस जो ये पॉइंट है इसका कोऑर्डिनेट कितना है, वन कामा माइनस का सिक्स है। तो इसको हम यहाँ से काट के यहाँ लिख दे रहे हैं इस कोऑर्डिनेट पॉइंट को वन कामा माइनस का सिक्स। ये दो पॉइंट्स हमको फाइंड हुए हैं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं अगर इसके और भी पॉइंट्स के, तो यहाँ पर x की वैल्यू थ्री है तो उसी समय y की वैल्यू माइनस की फोर है, तो इसको भी यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं। X की वैल्यू थ्री है और उसी समय y की वैल्यू कितनी है, माइनस की फोर है, तो x में ये पॉजिटिव है और y की वैल्यू माइनस फोर है, तो यहाँ से सॉरी यहाँ पर थ्री है x की वैल्यू, तो ये यहाँ से और ये इधर से आएगा तो यहाँ से पॉइंट हमको फाइंड होगी। तो ये जो पॉइंट हमको मिला है ये थ्री कामा माइनस का फोर फाइंड हुआ है।
इसी तरीके से और भी जो पॉइंट्स है उसको हम लोकेट यहाँ पर कर ले रहे हैं और इस ग्राफ को इनके माध्यम से बनाते हैं। यहाँ पर फाइव है और सिक्स है। चलिए, और जो बचे हुए पॉइंट्स थे उसको भी हमने लोकेट कर लिया है। माइनस और ये फाइव कामा सिक्स है, ये माइनस टू कामा सिक्स है। नाइन्थ क्लास में हम लोगों ने इस ग्राफ पर रिप्रेजेंट करना सीखा था। अब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ये जो पॉइंट्स हमको लोकेट हुए हैं, ये जो पॉइंट्स हमको मिले हुए इन पॉइंट्स से होता हुआ एक ग्राफ बनाएँगे जो कि quadratic polynomial का ग्राफ होगा। तो उस ग्राफ को हम यहाँ से मिला रहे हैं। यहाँ पर इन पॉइंट्स से होकर ये ग्राफ जाना चाहिए, तो ग्राफ हम यहाँ पर बना ले रहे हैं। चलिए, तो ये ग्राफ हमने यहाँ पर बना लिया है। यहाँ पर ये माइनस टू कामा सिक्स से पॉइंट से ये ग्राफ यहाँ से आया, ये माइनस वन कामा जीरो पे पहुंचा, फिर ये जीरो कामा माइनस फोर पे पहुंचा, फिर ये ग्राफ जो है यहाँ पर वन कामा माइनस सिक्स पे आया, और फिर ये ग्राफ जो है टू कामा माइनस सिक्स पे है, और फिर यहाँ पर थ्री कामा माइनस फोर पे है, और यहाँ फोर कामा जीरो पे, और फिर ये ग्राफ आगे फाइव कामा सिक्स पे निकल गया। यह जो हमने quadratic polynomial माना था x square minus three x minus four, उसका यह ग्राफ है। तो इस ग्राफ को हम लोग यहाँ पर लिख दे रहे हैं, किसका ग्राफ है ये, x square minus three x minus four का यह ग्राफ है। अब बात की जाती है कि इसके जीरोज क्या होंगे, इसका ज्योमेट्रिक मीन क्या है। तो ज्योमेट्रिक मीन में केवल इतना सा ध्यान देना है कि जहां पर भी ये एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, हमने लीनियर पॉलिनॉमियल में बताया था कि उसके जीरोज वही होंगे जहां पर ये एक्स एक्सिस को कट कर रहा है। तो यहाँ पर एक जगह पर यहाँ एक्स एक्सिस को कट कर रहा है और दूसरी जगह यहाँ पर एक्स एक्सिस को कट कर रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब वैल्यू इस पार्टिकुलर, ये जो पार्टिकुलर quadratic polynomial है, इसमें हमने बताया था कि एक्स की ऐसी वैल्यू जिसके लिए वाई क्या हो जाए, जीरो हो जाए, वही उसके जीरोज कहलाते हैं। तो इसके जीरोज किसी भी ग्राफ से कैसे फाइंड करेंगे, जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये माइनस वन कामा जीरो पे कट कर रहा है, तो यहाँ एक्स की वैल्यू माइनस वन जो है उसके लिए यहाँ पर माइनस वन रखेंगे तो इसका सॉल्व करने के बाद क्या आएगा, जीरो आएगा। तो यह एक इसका जीरो हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर फोर कामा जीरो लिखा है, तो फोर अगर इसमें रखते हैं तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। तो कभी भी कोई भी अगर quadratic polynomial है और एक्स एक्सिस पे जितनी बार वह कट कर रहा है और जिस पॉइंट पे कट कर रहा है, तो जितनी बार कट करेगा उतने उसके जीरोज होंगे, और जिस पॉइंट पे कट करेगा वही उसका जीरोज होगा, वही उसका जीरो होगा। जैसे माइनस वन और फोर इस पार्टिकुलर quadratic polynomial के जीरोज हैं। अब बात यह होती है कि कोई भी quadratic polynomial जो होता है उसके मैक्सिमम जीरोज कितने हो सकते हैं। तो हमने शुरू में ही बताया था कि जितना इस पे पावर है, जितना इस पे पावर है, जैसे मान लीजिए अगर हम लोग इसके जनरल फॉर्म की ही बात कर रहे हैं तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर लिखा है, तो इसके मैक्सिमम जीरोज जो है कितने हो सकते हैं, टू जीरोज हो सकते हैं। इसके मैक्सिमम कितने जीरोज हो सकते हैं, टू जीरोज हो सकते हैं। हो सकता है कि इसके और भी केसेस बने जिसमें जीरोज की संख्या और कम हो सकती है, हो सकता है कि वन ही जीरो हो, हो सके एक भी जीरोज ना मिले। जीरो मिलने का मतलब है कि एक पार्टिकुलर एक्स की वैल्यू जिसको रखने के बाद y की वैल्यू जीरो आ जाएगी, उसी को हम लोग जीरोज बोलेंगे। तो यहाँ पर जो है अभी तक हमने बताया कि मैक्सिमम जो होता है quadratic polynomial की जीरोज वो टू हो सकते हैं। और भी इसके हम लोग टाइप के बारे में बात करते हैं तो हमने एक पार्टिकुलर एग्जाम्पल ले लिया था जिसके ग्राफ को रिप्रेजेंट किया है और उसमें हमने समझाया कि ये जीरोज कैसे फाइंड कर सकते हैं। इसके और भी केसेस हो सकते हैं, अलग-अलग टाइप्स भी हो सकता है इसमें। उसके टाइप्स में हम लोग बात करते हैं कि इसके नंबर ऑफ जीरोज किस तरीके से हो सकते हैं। अच्छा, इसमें एक वर्ड आएगा पैराबोला। तो पैराबोला यहाँ पर बहुत समझने की बात नहीं है। यहाँ पर हम लोग जो शेप बनता है, यानी ऊपर की तरफ यू शेप बने या इस तरीके से नीचे की तरफ यू शेप में बनता है, इसी को हम लोग पैराबोला शेप कहते हैं। तो कभी भी जो पॉलिनोमियल का फॉर्म होता है वह पैराबोलिक शेप बनाता है, या तो अपवर्ड या तो डाउनवर्ड पैराबोलिक हो सकता है। एक्स एक्सिस को जितनी बार काटेगा उतना ही उसके नंबर ऑफ जीरोज होंगे और मैक्सिमम टू जीरोज हो सकते हैं। इसके और भी केसेस हैं, केसेस को हम लोग देख लेते हैं।
केस फर्स्ट में एक्स एक्सिस को दो बार कट कर रहा है। केस सेकंड में एक्स एक्सिस को एक बार टच कर रहा है, ओनली टच होता हुआ पास हो जा रहा है। तो इसलिए यहाँ पर वन सोल्यूशन होंगे, यानी ओनली वन जीरो होगा इसका। यहाँ पर हम लोग देखते हैं तो ये किसी प्रकार कहीं पर भी एक्सिस को कट कर नहीं रहा है एक्स एक्सिस को, तो यहाँ पर जो सोल्यूशन होंगे उसको नो सोल्यूशन होंगे, यानी यहाँ पर कोई भी जीरो इसका नहीं होगा।
अब जीरोज क्या होंगे, एक भी नहीं होंगे, मतलब एक्स की एक भी वैल्यू ऐसी नहीं है जिसको रखने के बाद में y की वैल्यू जीरो आ जाए। इसी में हम लोग बात करते हैं cubic polynomial के बारे में। तो cubic polynomial में भी हम लोग ग्राफ रिप्रेजेंट करेंगे। एक ये एग्जाम्पल है cubic polynomial के ग्राफ का, जो कि यहाँ पर फिगर में दिख रहा है। यहाँ पर माइनस टू कामा जीरो पे ये एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, ओरिजिन पॉइंट से होकर ग्राफ पास कर रहा है और साथ ही साथ टू कामा जीरो पर भी ये ग्राफ कट कर रहा है। और भी क्यूबिक के एग्जाम्पल्स यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि जो कि केवल ओरिजिन से पास हो रहा है ये वाला ग्राफ, और दूसरा ग्राफ ओरिजिन से पास हो रहा है और वन कामा जीरो से भी ये होता हुआ जा रहा है। इसमें अगर हम लोग सॉल्यूशंस के बारे में बात करें तो ये जीरो होगा इसका एक और दूसरा वन होगा, दो सॉल्यूशंस होंगे एक्स एक्सिस में। चलिए NCERT के एग्जाम्पल्स कुछ दिए गए हैं, उस एग्जाम्पल्स में हम लोग सॉल्यूशंस के बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए।
फर्स्ट में एक्स एक्सिस को वन बार कट कर रहा है, सेकंड में एक्स एक्सिस को दो बार कट कर रहा है, थर्ड में एक्स एक्सिस को तीन बार कट कर रहा है, फोर्थ में एक्स एक्सिस को वन बार कट कर रहा है, फिफ्थ में एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, सिक्स में एक्स एक्सिस को फोर टाइम कट कर रहा है। यही इसके सोल्यूशन होंगे। सोल्यूशन देखते हैं।
तो अब तक हम लोगों ने यही सीखा कि जितनी बार वह एक्स एक्सिस को कट करेगा, ग्राफ जितनी बार एक्स एक्सिस को कट करेगा उतने ही नंबर ऑफ जीरोज उसके होंगे। जीरोज
हम लोग NCERT solution अब देखते हैं। Polynomial 2.1। फर्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है the graph of y equal to p x are given below same polynomials p x, find the number of zeros of p x in each case. प्रत्येक केस में पॉलिनॉमियल्स के जीरोज फाइंड करने हैं। अगर हम लोग हिंदी में बात करें तो बोला जा रहा है किसी बहुपद पी एक्स के लिए y equal to P x का ग्राफ नीचे आकृति में दिया गया है। प्रत्येक स्थिति में पी एक्स के शून्यकों की संख्या ज्ञात कीजिए। शून्यकों मतलब जीरोज। अगर हम लोग इसमें बात करते हैं तो यहाँ पर हम लोग पहले में देखते हैं, इसके एक्सप्लेनेशन यहाँ पर है, एक्सप्लेनेशन में ही डायरेक्टली इसको देखते हैं हम लोग। बोला जा रहा है number of zeros P x in each given are, जो ऊपर क्वेश्चन में दिया गया उसकी बात किया जा रहा है। हमने बताया था कि जीरोज तभी काउंट किए जाएँगे जब वो एक्स एक्सिस को कट करेगा। तो यहाँ हम लोग को एक सीधी लाइन दिख रही है जो कि एक्स एक्सिस पे कहीं पर भी इंटरसेक्ट नहीं कर रही है। तो ऐसे सिचुएशन में नंबर ऑफ जीरोज जो होंगे वो जीरो होंगे, मतलब एक भी जीरोज इसमें नहीं होगा, एक्स की कोई वैल्यू नहीं है जिसमें ये दे। तो यहाँ पर बोला जा रहा है this graph show if P x has no zero, यानी पी एक्स की जो ग्राफ बना गया है इसके पास कोई भी जीरो नहीं है। दूसरे में बात करते हैं, ये ग्राफ यहाँ से गया है और फिर इससे ऊपर चला गया है। यहाँ पर एक जगह एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, इसलिए नंबर ऑफ जीरोज इसके वन होंगे। बोला जा रहा है this graph shows P x has one zero. चलिए तीसरे में अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पर एक बार यहाँ कट कर रहा है, एक बार यहाँ और एक बार यहाँ, तो तीन बार एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, तो इसके पास में तीन जीरोज होंगे। तो this graph has shows P x has three zeros. Fourth में देखते हैं हम लोग, दो जगह ग्राफ कट कर रहा है, एक जगह यहाँ पर, एक जगह यहाँ पर, तो इसके पास टोटल टू जीरोज हैं। चलिए फिफ्थ में देखते हैं, एक बार यहाँ कट कर रहा है, एक बार यहाँ, एक बार यहाँ और एक बार यहाँ, तो टोटल फोर टाइम कट कर रहा है, तो इसके पास में फोर जीरोज होंगे। आगे बोला जा रहा है this shows has four zeros.
सिक्स पार्ट में बात करते हैं तो एक, दो, तीन, तो टोटल तीन जगह पर ये एक जगह कट कर रहा, दो जगह पर टच कर रहा, तो टच करेगा तब भी वो जीरोज में काउंट किए जाएंगे। तो यहाँ पर टोटल थ्री पॉइंट्स हैं, यानी थ्री जीरोज हैं इसके। हिंदी एक्सप्लेनेशन भी देख लेते हैं इसका। चलिए, पहले में बोला जा रहा है, पहले में बोला जा रहा है कि पी एक्स के शून्यकों की संख्या शून्य है क्योंकि ग्राफ में एक्स एक्सिस को नहीं काटती है। यही चीज इंग्लिश में बताया जा रहा है कि एक्स एक्सिस को ये कट नहीं कर रहा है, इसलिए शून्यकों की संख्या जो है जीरो है। दूसरे में देखते हैं, एक्स एक्सिस को एक बार कट कर रहा है तो इसलिए यहाँ पर शून्यकों की संख्या एक है। एक्स एक्सिस को एक, दो, तीन बार कट कर रहा है, इसलिए शून्यकों की संख्या तीन है। एक्स एक्सिस को दो बार कट कर रहा है, इसलिए शून्यकों की संख्या दो है। एक्स एक्सिस को एक, दो, तीन और चार बार कट कर रहा है, इसलिए शून्यकों की संख्या चार है। एक्स एक्सिस को एक बार कट कर रहा है और दो बार टच कर रहा है, इसलिए शून्यकों की संख्या तीन है। तो हमने NCERT solution भी देख लिए हैं। आगे हम लोग बात करेंगे relation between zeros and coefficient of polynomial के बारे में नेक्स्ट वीडियो में।